Hi guys, welcome back to the channel fashion and tricks by Sneha. वैसे तो मैं रेगुलर vlog share नहीं करती, बट आज सोचा कि आज का evening टू नाइट आप लोगों के साथ share किया जाए कि मेरा यूजुअल रूटीन क्या होता है। ऑफिस फिनिश करने के बाद यहाँ मैं थोड़ी देर बैठी हुई थी, चाय पीना था। फिर चाय पीते पीते मैंने सोचा कि इससे पहले थोड़ा अपना स्केड्यूल देख लूँ, क्योंकि वीकेंड है। वीकेंड में मैं चैनल के लिए आ, किस किस टॉपिक पे नए वीडियोस क्रिएट करने वाली हूँ, कौन कौन सी चीज़ें मेरे को चाहिए, वो सारी चीज़ें मैंने राइट डाउन करना स्टार्ट किया अपने नोटबुक में और मैं इसे लिख के रखती हूँ, क्योंकि ऑफिस का प्रेशर, फिर घर के थोड़े बहुत काम होते हैं, तो उसमें क्या होता है सब हौच पौच हो जाता है, दिमाग में रहता नहीं। तो इससे बेहतर है कि जब आपको कोई अर्जेंट चीज़ है जो आपको करना है, बेहतर है आप कहीं अपनी डायरी में, नोटबुक में नोट करके रख लें, वो ज़्यादा बेहतर है। और ये चाय पीने के बाद थोड़ा सा मैं ये पाँच दस मिनट का मी टाइम स्पेंड करती हूँ। बाहर का वेदर बहुत अच्छा था, सुबह से बारिश हो रही थी, तो सोचा कि चलो थोड़ा बाहर निकला जाए। आप देख सकते हो यहाँ मैंने कोई फ़िल्टर यूज़ नहीं किया है, नथिंग लाइक that. और पूरा एकदम स्काई ऑरेंज कलर का हो रखा था, पूरा चेंज हो गया था, sky blue and orange type का हो रखा था। सोचा आप लोगों के साथ share किया जाए, तो मैं थोड़ी देर के लिए बाहर आ गई। जब ये ये व्यू देखती हूँ ना गाइस, ये मेरा सबसे फेवरेट व्यू है। अपने छत से मैं इसे देखती हूँ। ये पार्क है एक, और बहुत ही प्यारा लगता है जब आसमान का कलर इस तरह से होता है सनसेट के टाइम पे। तो बहुत कुछ दिमाग में होता है, बहुत कुछ सोचती हूँ। और पूरा ये फ़र्श आपको दिख रहा होगा, पूरा गीला है बारिश की वजह से। कुछ फ्लावर्स आए थे यहाँ पे, इसे जौबा फूल कहते हैं बंगाली में, हिबिस्कस और हिंदी में गुड़हल। और यहाँ पे नाइन ओ क्लॉक का भी प्लांट रखा हुआ है। फूल ख़राब नहीं हुए, वैसे ये बहुत जल्दी मतलब मुरझा जाते हैं सुबह सुबह ही, क्योंकि बारिश की वजह से ये लंबे टाइम तक टिके रहे। ये यहाँ है रोज़ और यहाँ है फ्रेंगीपानी चंपा। उसके बाद मैं आ गई अपने रूम में। रूम में थोड़ा थोड़ी सी चीज़ें इधर उधर हुई थी। सोफ़े को पहले मैंने ठीक किया फटाफट, फिर यहाँ पे कुछ बेडशीट फैले हुए थे, मैंने उसको भी ठीक कर लिया, क्योंकि वीकेंड में मैं ज़्यादा काम जमा नहीं रखना चाहती। उससे पहले ही कोशिश करती हूँ कि क्लीनिंग डस्टिंग जो भी कुछ करना है फ्राइडे नाइट तक ही आ, कर लूँ, जितना हो सके पॉसिबल है। क्योंकि वीकेंड में मैं कोशिश करती हूँ कि जितना मैं चैनल के लिए कुछ काम कर सकूँ, क्योंकि एक तो ऑफिस भी रहता है, वर्क फ्रॉम होम चल रहा है वो है, बट फिर भी ऑफिस के टाइम पे तो कुछ हो नहीं पाता। तो यहाँ पे सारी चीज़ें फिनिश करने के बाद आप देख सकते हैं कि सब कुछ मैंने यहाँ पे सेट कर लिया। और ये है मेरा सबसे एक प्यारा कॉर्नर रूम का, कोज़ी कॉर्नर जिसे आप कह सकते हो। मैं ज़्यादा टाइम इस पर स्पेंड करती हूँ।
और करने के बाद अब मैं फटाफट जाऊंगी शावर लेने, क्योंकि शावर के बाद मेरे को करनी है पूजा।
जय जय गणदार विद्या सुखदाता धन्य तुम्हारो दर्शन मेरा मन गमता। जय देव जय देव। त्वमेव लिंगेन अनन्त पूजन भावे वाळिन तुझे नामा। त्वमेव माता पिता त्वमेव त्वमेव बन्धुश्च सखा त्वमेव त्वमेव विद्या द्रविणं तव करोमि यद्यत् सकलं परस्मै नारायणाय।
पूजा करने के बाद ना गाइस रूम में इतने अच्छे वाइब्स होते हैं पूरे घर में, बहुत अच्छा लगता है और एनर्जी दुगनी हो जाती है। फिर फटाफट मैं आ गई किचन में। मम्मा ने यहाँ पे पूरे इतने सारे बर्तन क्लीन करके रखे थे, मैंने उसे उठा के फटाफट अपनी अपनी जगह पे रखना ऐसे स्टार्ट किया। और बहुत सारे बर्तन उन्होंने वॉश किए थे, मेरे को मालूम नहीं था, जिससे मेरा काम थोड़ा सा हल्का रहे, उन्होंने कर दिया। और फिर उसके बाद मेरे को कुछ रोटियां बनानी थी, उन्होंने ऑलरेडी चिकन करी बनाया था और बहुत ही यमी चिकन करी होता है। मतलब मेरे को जितना भी चिकन खिला दो कहीं का भी, और घर का जो बना हुआ मम्मा के हाथ का जो चिकन होता है ना, वो डिफरेंट ही होता है। ऐसा आप लोगों के साथ भी ज़रूर होता होगा, आप लोग बताना ज़रूर। फिर सारे काम फिनिश करने के बाद मैं आ गई रूम में। ये रहा मेरा यमी सा डिनर। यहाँ पे कुछ मैंने सैलेड तो नहीं कम्प्लीटली, बट लेमन ले लिया है और लेमन के साथ अनियन, और इसका जैसे ही मैंने एक बाइट लिया, मैं क्या बोलूँ आप लोगों से, मन मेरा खुश हो गया। तो फटाफट मैंने अपना डिनर कंप्लीट कर लिया। डिनर कंप्लीट करने के बाद मैं यहाँ हाथ पैर मुँह धो के आ गई। थोड़ी देर आप कह सकते हो अपना मी टाइम मैं फिर से स्पेंड करूँगी। और अभी तो मतलब कुछ ख़ास काम अब इसके बाद है नहीं, तो थोड़ा देर मैंने सोचा कि स्पेंड कर लिया जाए, थोड़ा बुक रीड कर लिया जाए। रीडिंग एक बहुत अच्छी हैबिट होती है जिसके थ्रू आप थोड़ा सा अपना स्ट्रेस रिलीव कर सकते हो। और गार्डनिंग, रीडिंग, वॉकिंग, ये बहुत सारी अच्छी हैबिट्स होती हैं जो मैंने टाइम के साथ छोड़ दिया था और ये मेरी बहुत पुरानी हैबिट्स थी। बीच में छूट जाने की वजह से मैंने काफ़ी सफ़र किया बहुत सारी चीज़ों का। आई होप वेरी सून मैं आप लोगों से वो सारी चीज़ें भी share करूँगी। तो थोड़ी देर कुछ भी हो, रीड करने की कोशिश ज़रूर करना। ये इतना रिलैक्स देता है ना माइंड को, अगर आप एक पेज भी रीड करते हो, धीरे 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 वो हैबिट आपकी इंक्रीज़ होती जाती है। ये सब करने के बाद बुक्स मतलब रीड कर लिया मैंने। रीड करने के बाद अब आता है नाइट skincare routine का। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा फेस को स्क्रब कर लिया क्योंकि दिन भर का डर्ट, फिर स्वेटिंग, सारी चीज़ें रहती हैं। जब तक स्क्रबिंग अगर एक बार कर लेते हो तो बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट होता है, स्किन सॉफ्ट होता है, स्मूथ होता है और बहुत अच्छा भी फ्री फील होता है। बहुत मतलब फ्री फील करते हो आपकी, जैसे लगता है कि स्किन के ऊपर से कितना बोझ, कितना डर्ट हट गया है।
तो ये मैंने स्क्रब कर लिया, कर रही हूँ ऑलमोस्ट और इसे राउंड राउंड सर्कल में अपने फेस पे मैं इसे हाथ को रब करती जा रही हूँ। और इसके बाद तो ज़्यादा कुछ काम है नहीं। मैं फटाफट इसे फेस वॉश कर लूँगी। फिर उसके बाद डेंटल केयर, ओरल केयर बहुत ज़रूरी है। मैं इसके बाद ब्रश करती हूँ और ब्रश करने के बाद फिर मैं आती हूँ, थोड़ी देर बेड पे बैठती हूँ, मेडिटेट करती हूँ खुद को पाँच दस मिनट और अगर कोई काम है तो उस काम को करती हूँ, अदरवाइज़ मैं सोने चले जाती हूँ। बट आज इस वीडियो को एडिट करना है। मीनवाइल मैंने एक दो शूट और भी किए हैं। तो ये सारी चीज़ें करने के बाद, ये फेस स्क्रब और ब्रश करने के बाद बहुत ही अच्छा फील हो रहा था। और अब थोड़ी देर मैं बैठूँगी और हेयर को ना मैं सोने से पहले बांध लेती हूँ, टाई कर लेती हूँ, क्योंकि खुले बालों में मेरे को सोना पर्सनली नहीं पसंद और बाल ख़राब भी बहुत होते हैं, तो इसे हल्का सा टाई कर लेना बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। खैर, तो अब मैं यहाँ पे फेस पे एक ये हाइलुरोनिक एसिड है लॉरियल का, ये मैं बहुत लंबे टाइम से यूज़ करती हूँ। मैंने इसे अप्लाई कर लिया, मॉइस्चराइज़र मैंने नहीं अप्लाई किया, सीरम अप्लाई किया है। उसके बाद मैं यहाँ पे आई क्रीम यूज़ करूँगी और लिप बाम। लिप स्क्रब करने का मन नहीं था गाइस, तो इसीलिए उसे स्किप कर दिया और लिप बाम बस यूज़ करूँगी, दैट्स इट. फिर उसके बाद जैसा कि मैंने बताया आपको, मैं कुछ देर यहाँ पे पाँच दस मिनट खुद को मेडिटेट करूँगी। मेडिटेट करने के बाद ये वीडियो को एडिट करना है। I don't know कितना टाइम लगेगा, क्योंकि आ, कितना लॉन्ग वीडियो हुआ है अभी मेरे को आइडिया नहीं है। तो ये सारी चीज़ें बाकी हैं और जो मीनवाइल मैंने शूट भी किया है कुछ, वो भी वीडियोस मेरे को एडिट करने हैं। वो मोस्टली youtube शॉर्ट्स होंगे, तो आप लोग देखना, उसमें कुछ यूज़फुल चीज़ें हैं जो मैं share करने वाली हूँ आप लोगों के साथ। कल परसों में दो शॉर्ट्स आ जाएंगे। तो ये जो एक होता है ना, ये जो नाइट्स केयर रूटीन होता है, ये एक रेमेडी की तरह होता है। ये बहुत पीसफुल होता है, बहुत काम फील आप करते हो और बहुत अच्छा लगता है इसके बाद। और मेरी मानो तो इसे डेली हैबिट में अगर आप शामिल कर सकते हो तो ये बहुत ही अच्छा है, इससे बेहतर कोई चीज़ नहीं हो सकता। और सेल्फ़ केयर, सेल्फ़ लव भी ज़रूरी है गाइस। सारी चीज़ें करो, अपनी फैमिली को भी देखो। मल्टी टैलेंटेड होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है आजकल के टाइम पे। आजकल तो मालूम ही नहीं चलता कैसे year to year, day to day, month to month, weekend to weekend जैसे हवा में उड़े जा रहे हो। ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। ये मंथ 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 चले जा रहे हैं, बैक टू बैक ईयर आ जाएगा, न्यू ईयर, आई होप सबके life में बहुत कुछ अच्छा हो और मैं अपने लिए भी विश करती हूँ कि सारी अच्छी विशेस सबकी पूरी हों और सब अच्छे से रहें। तो आज का वीडियो मैं यहीं पे फिनिश करती हूँ गाइस। अगर कुछ अच्छा लगा हो तो please do like, share, comment and subscribe to my channel. फिर मिलती हूँ आप लोगों से एक नए वीडियो में। Till then take care, good night, love you all, tata.